नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में इस वक्त कोरोना से जो मरीजों के हालात हैं, एक तरफ मरीज चंद सेकंड अपनी जिंदगी को बचाने में जूझ रहे हैं, तो दूसरी तरफ अस्पताल में कहीं बेड नहीं है, कहीं ऑक्सीजन नहीं है, तो कहीं ambulence की कमी है। और इसका ताज़ा मामला एक बार फिर उजागर हुआ है। एक लाभुक ने हमें ट्विटर पर टैग करके, dtvbharat को स्पेशली टैग करके एक वीडियो जारी किया है और हमसे ये अपील करते हुए सरकार तक बात रखने की मांग की है कि इस कोरोना की वैश्विक महामारी की घड़ी में एक और जहां मरीज इलाज के लिए तड़प रहे हैं, उनका बेहतर इलाज नहीं हो पा रहा है, उन्हें सुविधा मुहैया नहीं कराई जा रही है, ambulence तक नहीं दिया जा रहा है, तो दूसरी तरफ स्वास्थ्य मंत्री बिहार सरकार लगातार स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर बड़े-बड़े दावे कर रही है। दूसरी तरफ इस तरह का वीडियो जब वायरल होता है तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग की भी पोल खुलती है, बिहार सरकार की भी पोल खुलती है। और ये वीडियो जब वायरल हुआ है, ये ट्विटर पे एक वीडियो वायरल हुआ है जिसने dtvbharat को भी टैग किया है और ये बात सरकार तक रखने की मांग की गई है। और अगर ये वीडियो सरकार के कोई भी जनप्रतिनिधि देख रहे हैं तो उनकी मदद के लिए आगे आए, क्योंकि आप देख सकते हैं इस वीडियो में किस तरह एक बेटा ambulence नहीं मिलने के कारण अपने पिता को ठेले पर लेकर अस्पताल जा रहा है। ये तस्वीरें बिल्कुल मर्माहत है, आपको देखकर कहीं ना कहीं ममता आ जाती है कि आखिर इस वैश्विक महामारी की घड़ी में जहां पर अपने ही अपनों का साथ नहीं दे पा रहे हैं, सरकार एक तरफ ये कह रही है कि हम दिन रात काम कर रहे हैं, ambulence मुहैया करा रहे हैं, लेकिन इस तरह का वीडियो जब वायरल होता है तो विभाग की पोल खुलती है। हैरान करने वाली बात यह है कि ये वीडियो जो है ये सिवान जिले की है, जो खुद स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे का गृह जिला है। वहां पर इस तरह की व्यवस्था, जो स्वास्थ्य व्यवस्था की चरमराई हालत है, ये सामने उजागर हो जाना कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग की भी लापरवाही को दर्शाता है। दूसरी तरफ इस जिले से बगल में ही सारण जिला भी पड़ता है, जहां पर यह मामला उजागर हुआ था कि ambulence इसी तरीके से एक नेता के आवास पर पड़े हुए हैं, किसी के यूज के लिए उसे नहीं क-, उप-, उपयोग में लाया जा रहा है। तो इस तरह की जब बात सामने आती है तो बिल्कुल हैरानी होती है, लेकिन ये वीडियो जब वायरल हुआ है तो इस सब वीडियो को आपको देखने की कहीं ना कहीं आवश्यकता है, इसे समझने की आवश्यकता है कि क्या हालात बिहार में है, किस तरह जहां एक तरफ मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि बिहार में लगातार सरकार काम कर रही है, जो भी मरीज हैं उनकी सु-, बढ़िया से बढ़िया व्यवस्था के लिए हम दिन रात काम कर रहे हैं, दूसरी तरफ स्वास्थ्य मंत्री कह रहे हैं कि हर एक अस्पताल में हमने बेड, ऑक्सीजन, ambulence की सुविधा मुहैया कराई है, लेकिन दूसरी तरफ इस तरह की बात जब सामने आती है तो विभाग की पोल खुलती है। भाई खबरों में इतना ही, बने रहिए dtvbharat के साथ। नमस्कार।